Hello everyone, welcome to Ideal Coaching. This is Krishnakant Singh Bundela. Macro economics में ग्रोथ मॉडल पार्ट टू कर रहे हैं और उसमें भी ये पार्ट इलेवन है। इस पार्ट में हम Solow model with human capital पर डिस्कशन करने वाले हैं। मुझे आशा है कि आप लोगों ने अभी तक के सारे पार्ट्स देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिए। ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि आप सारे पार्ट्स देखें, बल्कि इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आगे अगर आपको समझना है तो वो सारी बारीकियाँ आपको जाननी होंगी जो मैं पहले पढ़ा चुका हूँ। Solow model with human capital के पहले जानना ज़रूरी है कि ह्यूमन कैपिटल पर क्या-क्या हो चुका है, ह्यूमन कैपिटल है क्या। देखिए, लेबर दो प्रकार के होते हैं, स्किल्ड लेबर और अनस्किल्ड लेबर। अभी तक जो हम लेबर ले रहे थे उनको अनस्किल्ड मानकर ले रहे थे और एक्सोजेनसली वो टेक्निकली साउंड बनाए जाते थे। अब भी वही होगा, लेकिन अब थोड़ा ह्यूमन कैपिटल पर भी ध्यान देंगे, यानी स्किल्ड लेबर पर। तो वो इकोनॉमिक ग्रोथ के मॉडल्स जिसमें ह्यूमन कैपिटल इन्वॉल्व है, ऐसे कितने मॉडल्स हैं और उन पर हम डिस्कशन करेंगे बारी-बारी। पहले हम करेंगे Solow model Jones version, second हम करेंगे SOLOW MODEL रोमर्स वर्जन, यानी रोमर ने किस तरीके से ह्यूमन कैपिटल को SOLOW MODEL में जोड़ा। फिर रामसे मॉडल करेंगे, फिर मॉडल ऑफ एंडोजेनस ग्रोथ जिसमें एक ही मॉडल आएगा, model of constant return to capital और ओजावा। सबसे पहले हम जोन्स का वर्जन करेंगे। जोन्स ने सोलो में ह्यूमन कैपिटल को बहुत आसानी से जोड़ा है और जिस तरीके से उन्होंने जोड़ा है वही तरीका मैं अभी तक आपको बता रहा था। मैंने जो भी आपको SOLOW MODEL में अभी तक बताया है इस सेकंड वर्जन में, या जो मैंने नाम दिया है SOLOW MODEL ZIPPED, वो सारा जो एक्सप्लेनेशन है वो जोन्स का ही वर्जन है। इसके बाद मैं रोमर्स पर भी आऊंगा। तो जोन्स ने जिस तरीके से ह्यूमन कैपिटल को जोड़ा है उसके पहले हमको ये समझना होगा कि ये किस तरीके से इन्वॉल्व हुआ। ये हुआ था ग्रिगोरी मैनक्यू और डेविड रोमर और डेविड वेल के द्वारा। इन्होंने इवेल्युएट किया था SOLOW MODEL को इस तरीके से कि इसमें अगर हम ह्यूमन कैपिटल को इन्वॉल्व करें तो इसको एम्पेरिकली हम एक सोल्यूशन दे सकते हैं। यानी कि सोलो के वैसे तो बहुत सारे अवतार हैं, स्वरूप हैं, डिसेंडेंट्स हैं, लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट डिसेंडेंट है इसका ह्यूमन कैपिटल को इसमें इन्वॉल्व करना, यानी इसका एक्सटेंशन करना जिसमें ह्यूमन कैपिटल का इस्तेमाल किया जाए। तो 1992 में इन्होंने जो आर्टिकल लिखा था a contribution to the empirics of economic growth, उसमें इन्होंने ह्यूमन कैपिटल को इंक्लूड किया था। तो डेविड रोमर का हम बाद में करेंगे, पहले अभी हम जोन्स का वर्जन करें जिस तरीके से उन्होंने बताया है कि लेबर अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग पेमेंट उनको मिलती है और अलग-अलग तरीके से वहां पर ग्रोथ होती है, क्योंकि लेबर का स्किल अलग अलग लेवल का होता है। कोई टेक्निकली साउंड होता है, कोई केवल हार्ड वर्क करता है, कोई मशीन्स ऑपरेट करता है, या कोई टेक्निकल वर्क जैसे कि कंप्यूटर वगैरह चलाता है। तो इसलिए लेबर को डिफ्रेंशिएट करना स्किल्ड लेबर और अनस्किल्ड लेबर में ज़रूरी था और स्किल्ड लेबर को ह्यूमन कैपिटल का नाम देकर इसको इंक्लूड किया गया। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसके अजम्पशंस क्या क्या थे। Countries produce a single homogeneous product for output, यानी कि एक ही प्रकार का प्रोडक्ट बनाया जाएगा जो कि अपनी प्रॉपर्टीज में एक जैसा हो। जैसे कि सपोज आप एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को लीजिए, प्याज है, आलू है, एप्पल को ले लीजिए। अगर दो कंपनीज हैं जो अपना लेबल लगाती हैं एप्पल पर, किसी भी तरीके से वो उसकी फार्मिंग करती हैं और फिर अपने कंपनी के नेम पर उसको बेचती हैं, तो वो दोनों प्रोडक्ट एक जैसे हैं, एक ही उनके इंग्रेडिएंट्स हैं, बस कंपनी का लेबल अलग अलग है। इस तरीके के प्रोडक्ट्स कहलाते हैं होमोजीनियस प्रोडक्ट्स। जैसे व्हीकल्स हो गए, कार हो गई, कार में भी अलग अलग ब्रांड्स होते हैं पर सबकी सहूलियत लगभग एक जैसी होती है, तो इनको हम कहते हैं होमोजीनियस प्रोडक्ट। सेकंड है there is no international trade, यानी कि जितने भी हमारी सेविंग्स हैं वो सब इन्वेस्टमेंट में बदल जाएंगी, इसलिए no international trade. Third, technology is exogenous, यानी टेक्नोलॉजी अभी भी बाहर से ही आ रही है, अभी रिसर्च वगैरह नहीं किया जा रहा है। D, marginal propensity to save is also exogenous, यानी कि सेविंग्स बाहर से ही आ रही है, जितना भी इन्वेस्टमेंट हो रहा है वो एक्सोजेनसली हो रहा है। तो जो बेसिक SOLO MODEL है ह्यूमन कैपिटल के साथ, उसके तीन इक्वेशंस बनते हैं। पहला इक्वेशन प्रोडक्शन फंक्शन का होता है ऑब्वियसली, जिसको हम कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन कहते हैं, जिसमें कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल हमने लिया था, y equal to function of K A H हो जाएगा, जहां पर हम ए एल ले रहे थे। ये मॉडल डिक्टो वैसे ही है जैसा हमने पहले वाला मॉडल किया है, Solow model with technical change. Difference कहाँ है वो मैं आपको बता दूंगा अभी। यहां पर एल होता था, अब हमने ए एच ले लिया है, यानी कि ए एल होता था, अब ए एच ले लिया है। ए वहीं का वहीं है, यहां पर एच आ गया है, दैट इज ह्यूमन कैपिटल, यानी K power alpha A H power one minus alpha, जहां पर वाई है आपका प्रोडक्ट यानी आउटपुट, के फिजिकल कैपिटल है। यहां पर क्यों नाम दिया गया फिजिकल कैपिटल? क्योंकि हमने एक और कैपिटल लिया है, ह्यूमन कैपिटल, ये भी हमारी एक संपत्ति है। Increased by investment and decreased by depreciation. ये कैपिटल इंक्रीज होता है जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं और ये डेप्रिसिएशन से डिक्रीज होता है।
ह्यूमन कैपिटल एच यानी कि स्किल्ड लेबर, ये ग्रो करेगा जैसे जैसे पॉपुलेशन ग्रो करेगी। किस रेट पर? उसी रेट पर जिस पे पॉपुलेशन ग्रो करती है, एन रेट पर। और ए टेक्नोलॉजी है जो कि एक्सोजेनस है, यानी एक पर्टिकुलर कांस्टेंट रेट से ये ग्रो करती रहेगी टाइम के हिसाब से। ये मैं पहले आपको बहुत अच्छे से समझा चुका हूं। अल्फा आपको पता है शेयर होता है उस कैपिटल का प्रोडक्शन फंक्शन में, जो कि जीरो और वन के बीच में आता है। यहां तक तो आप लोगों को पता ही होगा, अभी तक मैंने जितना पढ़ाया है। सेकेंड इक्वेशन बनता है फिजिकल कैपिटल एक्यूमुलेशन फंक्शन का, यानी कि K dot equal to S K Y minus del K, यानी कि हम जो कैपिटल एक्यूमुलेट करेंगे, एक्यूमुलेशन क्या होता है? कैपिटल को इकट्ठा करना, जोड़ना। देखिए लेबर दो प्रकार के काम कर सकता है। सपोज एक लेबर आता है और आपके लिए एक कुछ सामान बनाकर जाता है, प्रोडक्शन करके जाता है, और एक लेबर आता है जो बस आता है और मान लीजिए गेट कीपर है आपका, वो कुछ बनाता नहीं है मगर वो अपनी सर्विस देकर चला जाता है। वो उसमें सहयोगी जरूर है मगर उससे आपने कुछ ऐसी चीज नहीं बनवाई जो आप रख सको अपने पास, लेकिन दूसरे वाले से आपने कुछ प्रोडक्ट बनवाया जो आप रख सकते हो, वो आपका एक्यूमुलेशन कर सकता है। तो हम यहाँ फिजिकल कैपिटल का एक्यूमुलेशन कर रहे हैं। कौन सी ऐसी चीज है जो हम बनाकर रखते हैं अपने पास, या मशीन्स हैं, फैक्ट्रीज हैं, जो भी हमारा फिजिकल कैपिटल है वो सब इसमें रहेगा। तो मैंने जैसे आपको बताया था, अगर हम ऊपर डॉट लगा देते हैं वो डेरिवेटिव हो जाता है, फर्स्ट डेरिवेटिव यानी मार्जिनल शो करता है वो। और कैपिटल के मामले में मार्जिनल का मतलब होता है एक साल का, यानी पिछले साल से लेकर अब तक कितना इन्वेस्टमेंट हुआ या कितना प्रोडक्शन हुआ मार्जिनली, उसमें हम डॉट लगा देते हैं। तो यहाँ कैपिटल की बात हो रही है, कितना कैपिटल एक्यूमुलेट हुआ। तो हमने जो सेविंग की है, सेविंग किसमें? फिजिकल कैपिटल में, ध्यान रखना अभी, यानी हमारा जो आउटपुट आया उसमें से हमने इन्वेस्टमेंट किया है फिजिकल कैपिटल में, वो है एस के वाई। अभी तक हम यहाँ पर एस वाई ले रहे थे, लेकिन अब हमको इसको एस के से डिनोट करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि पहले जब एस ले रहे थे तो उसमें प्योर सेविंग था और उस सेविंग को हमने इन्वेस्टमेंट में बदल दिया था। इन्वेस्टमेंट में जब हम उसको बदलते हैं तो उसमें लेबर के लिए भी कुछ करते हैं। इसको ऐसे समझिए, सपोज आपको अपना एक कोचिंग सेंटर खोलना है, ठीक है, आपने चार से पांच टीचर रखने का प्लान किया और हर एक को दस दस हज़ार रुपये देने का प्लान किया, तो पचास हज़ार का आपका मंथली खर्चा है, यानी कि सालाना आपका खर्चा आएगा करीब छः लाख का। आपने और एक्स्ट्रा जितने खर्चे थे उन सबको मिलाकर आठ लाख का बजट बनाया। आपने देखा आपके पास आठ लाख का बजट है, आप आगे बढ़ सकते हो। आप नहीं पढ़ा रहे हो लेकिन आपने पांच लोगों को रखा है, तो आपने वो जो पैसा रखा है अपने पास या आपके जो इक्विपमेंट्स हैं दो लाख के जो आपने एक्स्ट्रा खरीदे, वो किसके लिए खरीदे? टीचर्स के लिए, कि टीचर्स उसके थ्रू पढ़ाएंगे। सपोज आपने इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड्स खरीदे, डस्टर खरीदा, बोर्ड खरीदा, बेंचेस खरीदी, माइक खरीदा, कैपिटल आपने इकट्ठा किया, एक कहीं पर रेंट के लिए आपने दुकान भी ली या अपना खुद का बना लिया, तो वो जो आपका इन्वेस्टमेंट हुआ आपकी सेविंग से ही हुआ, आपने टीचर्स पर लगा दिया, यानी आपकी सेविंग्स लेबर्स पर भी जाती है। अब वो लेबर कोचिंग के एग्जाम्पल में स्किल्ड है, इसलिए हम यहाँ पर एस के ले रहे हैं, यानी कि यहाँ पर हम केवल फिजिकल कैपिटल में जो इन्वेस्टमेंट किया उसको ले रहे हैं, क्योंकि ह्यूमन कैपिटल अलग है। यानी अब यहाँ पर हम वो दो लाख रुपए ले रहे हैं जो हमने अपने फिजिकल कैपिटल में लगाए हैं। छह लाख रुपए तो हम उन्हें एज ए सैलरी दे रहे हैं बिकॉज ऑफ देयर स्किल, और फिर वही हमारा कैपिटल डिप्रिशिएट भी होगा। तो हमारा कैपिटल एक्यूमुलेशन अब थोड़ा सा सिकुड़ गया है। पहले हमारी जो सेविंग थी वो लेबर के काम भी आती थी। जैसे मान लीजिए आप कोई बिल्डिंग बना रहे हो, उसमें लेबर लगती है, अनस्किल्ड लेबर लगती है, स्किल्ड भी रहते हैं, कारीगर भी होते हैं, मगर कुछ तो सामान ढोने वाले होते हैं, उनको जो पेमेंट्स देना पड़ेगा वो कहां से दोगे आप? अपनी सेविंग्स से दोगे, और वही उनको देना भी इन्वेस्टमेंट कहलाएगा, क्योंकि जब आप बिल्डिंग बना रहे हो तो उसमें वो पैसा भी इन्वेस्टमेंट में आ जाता है। ओके, तो के डॉट क्या हो गया? Change in physical capital, del हो गया आपका डिप्रिसिएशन रेट, और एस के हो गया saving rate for investment in physical capital. Y equal to K power alpha A H one minus alpha. अब हम इसको एल से डिवाइड कर देते हैं, तो आउटपुट पर लेबर हो गया small Y, capital पर लेबर हो गया स्मॉल के, और ह्यूमन कैपिटल पर लेबर हो गया स्मॉल एच। ये एच कैसे हम निकालेंगे, उसको हमने एक एक्सपोनेंट के फॉर्म में ले लिया ई पावर साई यू। ये क्या है मैं बाद में क्लियर कर देता हूं। फिर हमारा प्रोडक्शन फंक्शन क्या आ गया, Y dash equal to K power alpha dash. इसमें डैश क्या शो कर रहा है, टेक्नोलॉजी, और K dash dot equal to S K Y dash minus N plus G plus del K dash. ये सब मैं पहले करा चुका हूं टेक्निकल चेंज में, इसलिए मैं इसकी डिटेलिंग नहीं कर रहा हूं, फिर भी मैं इसको समझा दूंगा अभी। ह्यूमन कैपिटल एक्यूमुलेशन फंक्शन, तीसरा हमारा जो फंक्शन है जिसके बारे में मैंने अभी ये कहा एच। एच का मतलब है स्मॉल एच और एल, यानी अगर हमको स्मॉल एच निकालना हो तो कैपिटल एच अपॉन एल, यानी ह्यूमन कैपिटल पर लेबर कहलाता है स्मॉल एच, जिसको हमने डिफाइन किया है ई पावर साई यू एल। ये क्या है? एल तो लेबर फोर्स है अनस्किल्ड, और अनस्किल्ड लेबर फोर्स को जब स्किल्ड बनाया जाता है तो किस रेट से बनाया जाता है, वो रेट है ई पावर साई यू, जिसमें साई और यू अलग अलग चीज है। यू क्या है? शेयर है उस इंडिविजुअल का, यानी इस लेबर में से कोई लेबर हमने निकाला और उसको एक समय दिया कि इतने समय में सीखे। जैसे कि एक लड़का है वो स्कूल में पढ़ता है, मान लीजिए हमारे पास कोई काम करने आया, हमने कहा कि अभी एफिशिएंट नहीं है, इसको मैनेजमेंट कोर्स कराइए।
तो आपने दो साल का मैनेजमेंट कोर्स कराया। आपने देखा होगा कंपनीज में बहुत सारे कोर्सेज चलते हैं और ट्रेनिंग्स चलती हैं, तो वो ट्रेनिंग के पीरियड्स होते हैं, दो महीने की ट्रेनिंग, तीन महीने की ट्रेनिंग, एक साल की ट्रेनिंग, बाहर भी जाते हैं लोग। तो वो टाइम कितना लगेगा, जितना ज़्यादा टाइम लगेगा उतना स्किल्ड लेबर हो जाएगा वो, ठीक है। तो यह है यू. साई क्या है? Efficiency of human capital accumulation, मतलब यानी कि कितना ह्यूमन कैपिटल हम एक्यूमुलेट कर सकते हैं, इकट्ठा कर सकते हैं, हमारी क्षमता कितनी है। क्योंकि स्किल्ड लेबर रखना भी मतलब बहुत खर्चा करना, उनको रखना है अगर आपको तो। जैसे कि एक कंपनी में एक हैकर को रखा जाता है तो उसको शायद दिन के ही बीस पच्चीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये दिए जाते हैं दिन के। सोचिए इतनी बड़ी कमाई होती है। तो स्किल्ड लेबर रखना भी हंसी खेल नहीं है। तो वो एफिशिएंसी उस ह्यूमन कैपिटल एक्यूमुलेशन की कितनी है, यानी कितना आप रख सकते हो, क्या है आपकी एफिशिएंसी, कम है कि ज़्यादा है, और फिर कितना टाइम आप उनको ट्रेन करते हो। अगर मान लो यू ज़ीरो हो जाए, यानी हम उसको कोई टाइम नहीं दे रहे, ट्रेनिंग ही नहीं दे रहे, तो ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा पावर में जो है, तो ई पावर ज़ीरो यानी वन हो जाएगा, यानी ये एल हो जाएगा। यानी कि अगर यू ज़ीरो है तो एच इक्वल टू एल, यानी ह्यूमन कैपिटल आपका लेबर ही कहलाएगा, यानी अनस्किल्ड लेबर कहलाएगा। क्लियर?